कक्षा तीन के लिए सहज तीन में से पाठ है, वाह रे चोर। शिक्षक सभी बच्चों को पहले सहज कर लें, एक गोले में बिठा लें और पाठ पहले से ही पढ़ लें और कुछ प्रश्न तैयार कर लें। इसके बाद बच्चों के सामने पाठ को पढ़ें और उनके द्वारा साझा पठन भी करवाएँ। गाँव में एक बुढ़िया रहती थी। एक दिन उसको खीर बनाते बनाते नींद आ गई। उसके घर के पास से चार चोर जा रहे थे। उन्हें खीर की खुशबू आई। खीर की खुशबू से चोरों के मुँह में पानी आ गया। उन्होंने खीर खाने की सोची और बुढ़िया के घर में पहुँच गए। उन्होंने देखा रसोई घर में खीर रखी हुई है। बुढ़िया मुँह खोलकर सो रही थी। उन्होंने सोचा, बेचारी बुढ़िया भूखी है, पहले बुढ़िया को खीर खिलाते हैं, फिर हम खाएँगे। चोरों ने बुढ़िया के मुँह में गरम गरम खीर डाल दी। गरम खीर से बुढ़िया का मुँह जल गया और वह चिल्लाई। चोर छिप गए। बुढ़िया के चिल्लाने से आसपास के लोग बुढ़िया के घर आ गए और उन्होंने चोरों को पकड़ लिया। तो ये थी छोटी सी कहानी। अब आप कुछ प्रश्नों के उत्तर दीजिए कि बुढ़िया क्या बना रही थी? तो बुढ़िया खीर बना रही थी। खीर की खुशबू से कौन रुक गया था? खीर की खुशबू से चोर रुक गए थे। उन्होंने क्या देखा? उन्होंने देखा कि रसोई में खीर रखी हुई है। चोरों को ऐसा क्यों लगा कि बुढ़िया को भूख लग रही होगी? क्योंकि बुढ़िया मुँह खोलकर सो रही थी। इसके बाद क्या हुआ बच्चों, ज़रा बताओ कहानी में से। इसके बाद चोरों ने सोचा पहले हम बुढ़िया को खिला दें। जब उन्होंने गरम गरम खीर बुढ़िया के मुँह में डाली तो क्या हुआ? बुढ़िया जग गई, वह ज़ोर से चिल्लाई क्योंकि उसका मुँह जल गया था। उसके चिल्लाने से क्या हुआ बच्चों? उसके चिल्लाने से गाँव के लोग इकट्ठे हो गए और उन्होंने क्या किया? चोरों को पकड़ लिया।